हेलो एवरिवन आज का वीडियो में फिर से लेकर आही हूं आपके लिए एक प्यारे से बेस्ट आउट ओफ वेस्ट का तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने लिए डव शेंपू की खाली बोटल्स तो आप इनको किसी कटर से या धारदार नाइफ से इस तरीके से काट सकते हैं तो यहाँ पर आप वीडियो में जैसा की देख रहे हैं ऐसा कट लगा लीजिए बोटल पर और इसे बहुत ही प्यारा सा प्लांटर बनने वाला है बहुत ही क्यूट सा प्लांटर बनेगा जो आपके गार्डन को बहुत प्यारा सा लुप देगा तो पीछे से आप इस तरीके से cutting कर लीजिए और इसके उपर वाले पार्ट को cut करके हटा दीजिए अब जो बेक साइड का पार्ट है उस पर आपको इसको hang करने के लिए बनाना है तो पीछे की साइड से आप इस तरीके से cut करके इसमें एक छेद बना ले जिससे की आप easy way में कील पर कहीं पर भी आप इसको hang कर सकें तो देखिए इस तरीके से आपको बोटल को cut कर लेना है अब इनका जो उपर का label है वो बहुत ही easy तरीके से इस तरीके से हट जाएगा तो आप भी इसको हटा ले और उसके बाद करना है आपको इस पर color तो आपकी पसंद का आप कोई भी color कर सकते हैं पर मैंने यहां पर yellow color यूजा में लिया है यहां मैंने इन बोटल को face वाला look दिया है तो आपकी पसंद से कोई भी कोई भी brush कर सकते हैं तो मर्जी आपकी है आप इसको किस तरीके से delic करना चाहते हैं अगर आपको मेरा decoration का तरीका बसंदाता है तो आप इस तरीके से भी decorate कर सकते हैं लेजिए कलरिंग तो हो गई है इस पर अब इसको सूखने देना है और सूखने के बाद लेने हैं आपको इस तरीके के black धकन ब recommend लेक ना हो तो आप black color भी किसी दूसरे color वाले धकन पर कर सकते ह और उसके अंदर आपको इस थरीक से lot color करदे ना है जिससे की एए our contract wa香港 डेकोरेट कर देना है अच्छा प्यार आसा अछ डेकोरेट कर देना है अगर आपकी ड्रोइंग बहुत अची है तो आप इसे और प्लांटर कर दीजिए, जब तक प्लांटर तयार होते हैं, मैं भी आप से एक प्यारी सी रिक्वेस्ट कर लोँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है ये मेरा आइडिया पसंद आता है, बेस्ट आउट वेस्ट का, तो मेरे चैनल पर बने रही है, और इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए अब इनको ड्राइ होने के बाद आपको पेस्ट करनी है इस पर आइस जो की हमने बोटल के धकन से बनाई है तो उसके पहले आपको आईब्रो ड्रो करनी है तो मारकर की हेल्प से भी आप आईब्रो ड्र वेस्ट के साथ साथ स्कूल कोलेज के प्रोजेक्ट वर्क टी एलेम मोडल चार्ड बनाना इस तरीके के बहुत सारे वीडियो जापको यहां मिलेंगे तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें अब कर देनी है आपको इस पर आइस पेस्ट तो आइस पेस्ट करने के लिए आपको लेनी है फैविक्रिक और फैविक्रिक लगाकर जो ढखकन हमने आइस बनाने के लिए लिया है उसको पेस्ट कर देना है इसके उपर इस तरीके से और जहां पर वाइट कलर किया है उसके अं आप मुझसे भी अच्छा डेकोरेशन कर सकते हैं, आप मुझसे भी बेस्ट बना सकते हैं, तो अगर आपको ये आइडिया पसंद आए तो ज़रू से ट्राइ कीजिए फ्रेंड्स, प्लास्टिक की बोटल को बाहर फिटने के बजाए आप इस तरीके से प्यारा सा डियाइव बनाने से प्लास्टिक की बोटल फेकने से जो प्रदूशन होगा वो भी बचेगा और आपको इत प्यारा सा सुन्दर सा डियाइवाई भी मिलेगा, ये मल्टी परपरज डियाइवाई हो सकता है, अगर आप चाहे तो इसमें कीचन के टूल से भी रख सकते हैं, और अगर पर मैंने इसको गार्डन में डेकोरिट करना पसंद किया है, तो इसके लिए मैंने लिए हैं नारियल के चिलके, जिनको नारियल की जटा भी कहा जाता है, तो सबसे पहले मैंने इनको एड़ कर दिया है, उसके बाद आप जो भी प्लांट लगाना चाते हैं, वो लगा और थोड़ी से मिट्टी एड़ कर दीजिए, नारियल के चिलके जटा का यूज मैंने इसलिए किया, जिससे कि इसका वेट जादा ना हो, अगर पूरा आप मिट्टी का यूज करोगे तो इनका वेट जादा हो जाएगा, अब मैंने इसमें मनी प्लांट लगा दिया है, त प्यारा सा लगेगा अपका गार्डन, तो फ्रेंड्स कैसा लगा, आपको ये बेस्ट आउट और फेस्ट का आइडिया, अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और मिलते हैं नेक्स वीडियो में, फिर से ऐसे ही नए वीडियो के साथ में, नए